सो ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को openai ने Twitter पर एक Announcement किया SearchGPT नाम के प्रोटोटाइप के बारे में। openai के हिसाब से इसका एक्सेस अभी बहुत लिमिटेड लोगों के साथ में शेयर किया जा रहा है। एक वेट लिस्ट है जिसमें chatgpt के पेड यूजर्स अभी ज्वाइन कर सकते हैं और धीरे-धीरे उन्हीं पेड यूजर्स के साथ में इसका एक्सेस शेयर किया जाएगा। Now openai के अपने Announcement के हिसाब से ये अपने आप में इंडिविजुअल search engine शायद ना बने। openai सर्च फीचर्स को टेस्ट करना चाहता है chatgpt के एनवायरनमेंट से बाहर इस SearchGPT नाम के इनिशिएटिव के जरिए, ताकि आने वाले फ्यूचर में ये जो सर्च वाले फीचर्स हैं इन्हें chatgpt के अंदर ही इंटीग्रेट किया जा सके। सो इस बात के चांसेस कम है कि कोई एक अलग search engine टाइप का लॉन्च किया जाएगा, बल्कि chatgpt के अंदर ही ये फंक्शन ऐड किया जा सकता है। Now future में जो होगा वो फ्यूचर में पता लगेगा, लेकिन ये SearchGPT अभी एक search engine की तरह बिहेव कर रहा है। इनफैक्ट openai ने इसके लिए एक डिफरेंट क्रॉलर भी बनाया है जिसकी डिटेल आपको अभी स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। O A I dash search bot, ये है इस क्रॉलर का नाम जो SearchGPT नाम के search engine के लिए काम कर रहा है। लेकिन इस क्रॉलर और बॉट के ऊपर हम इस वीडियो के एंड में आएंगे। अभी हम देख लेते हैं कि आखिर ये search engine दिखने में कैसा लगता है। ये रहा इसका फर्स्ट लुक। यहाँ पर ये जो पूरा लेआउट है वो तीन कॉलम में डिवाइडेड है। फर्स्ट कॉलम में तीन बटन सिर्फ दिखाई देते हैं, सेकंड कॉलम साइटेशन के लिए और थर्ड है वो मेन कॉलम, वो मेन विंडो जहां पर आप कोई भी सर्च करते हैं। जब भी आप chatgpt के स्टाइल में कोई भी प्रॉम्प्ट देते हैं, अपना सर्च कीवर्ड, अपना सर्च फ्रेज टाइप करते हैं, तो उसका आंसर openai के रिप्लाई की शेप में ही आपको दिखाया जाता है। लेकिन साथ ही में उस आंसर में जितने भी सोर्सेस को यूज किया जा रहा है, यानी कि जिन रेफरेंस वेबसाइट्स को यूज करके वो पूरा आंसर बनाया जा रहा है, उनकी साइटेशन आपको बीच वाले इस बीच के इस कॉलम में दिखाई देती है। इस कॉलम में आपको पांच या पांच से ज्यादा लिंक्स भी दिखाए जा सकते हैं। ऐसा पॉसिबल है कि जितनी साइटेशन आपको मेन आंसर में दिखाई दे रही है उससे ज्यादा सोर्स, अ, वेबसाइट्स के लिंक यहां पर दिखाए जाएं। नाउ जैसा कि हमने कई बार chatgpt और जेमिनाई के आंसर्स को कंपेयर किया है, वैसे ही अगर मैं SearchGPT के आंसर और openai के आंसर्स की क्वालिटी को साथ में कंपेयर करूं तो आप देखेंगे कि SearchGPT के आंसर्स की क्वालिटी ज्यादा अच्छी है और साथ ही में जो ये साइटेशन दे रहे हैं, जो सोर्स वेबसाइट के यूआरएल दे रहे हैं, वो भी ज्यादा है क्वांटिटी में और उनकी जो रेलेवेंसी है वो भी काफी अच्छी दिखाई दे रही है और आंसर्स आपको सही क्वालिटी में मिल जाते हैं। खैर, ये जो यहाँ पर सर्च है वो बहुत ही इंफॉर्मेशनल सी क्वेरी है, सो इंफॉर्मेशनल क्वेरी का आंसर कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर हम प्रोडक्ट या सर्विस रिलेटेड कोई स्पेसिफिक क्वेरी करते हैं, for example top you know email marketing software, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि किसी भी इंडिविजुअल उस सॉफ्टवेयर की वेबसाइट से डेटा नहीं लिया जा रहा है, बल्कि एग्रीगेटर वेबसाइट से डेटा लिया जा रहा है। यानी कि ऐसी वेबसाइट से इंफॉर्मेशन ली जा रही है जिन पर टॉप टेन या टॉप फाइव या टॉप ट्वेंटी ईमेल मार्केटर्स की लिस्ट है, ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर की लिस्ट है। सो, अगर हम इस आंसर को एक हिंट की तरह लें तो इसका मतलब है कि SearchGPT में प्रोडक्ट या सर्विसेज की वेबसाइट से ज्यादा जो एग्रीगेटर वेबसाइट्स हैं, जो इस तरह के प्रोडक्ट्स को रिव्यू कर रही हैं या मे बी एफिलिएट की तरह प्रोवाइड कर रही हैं, उनका ज्यादा बोलबाला होने जा रहा है, उनको ज्यादा इंपॉर्टेंस मिलेगी। और ये जो ये ट्रेट है ये गूगल से बिल्कुल अलग है, because Google aggregator से अलग हटना चाहता है, गूगल इंडिविजुअल प्रोडक्ट और सर्विसेज की वेबसाइट को इंपॉर्टेंस देना चाहता है। देता नहीं है हमेशा, ये एक अलग बात है, but in principle Google individual businesses और सर्विसेज की वेबसाइट को ज्यादा दिखाना चाहता है अपने सर्च रिजल्ट्स में। लेकिन यहाँ SearchGPT एग्रीगेटर्स और बेस्ट वाली जो लिस्ट प्रोवाइड करने वाले वेबसाइट्स हैं उनको ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा है कॉन्स्टेंटली। अब ये अच्छी चीज है या नहीं अच्छी चीज है, ये इस प्रोडक्ट के ज्यादा लोगों तक लॉन्च होने के बाद ही पता चल पाएगा। तीसरा पॉइंट आ जाता है लोकल सर्च रिजल्ट्स। अगर कोई भी इंसान अपनी क्वेरी के साथ में नियर मी लगाता है, best you know dentist near me, electrician near me या फला service best restaurant near me, अगर ऐसी कोई क्वेरी करता है तो बिना आप जगह का नाम लगाए भी अगर क्वेरी करते हैं तो chatgpt आपकी लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के बाद, आपकी ब्राउजर की मदद से आपकी लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के बाद एक्चुअली में उस जगह से रेलेवेंट आंसर्स को देता है, उस जगह से रेलेवेंट बिजनेसेस को देता है। लेकिन इवन जब ये बिजनेसेस की लिस्ट भी दिखाई जा रही है तो भी जो लिस्ट आ रही है एग्रीगेटर से आ रही है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको टॉप रेस्टोरेंट्स की लिस्ट में openai के इस SearchGPT के अंदर रैंक करना है तो मे बी आपको ट्रिप एडवाइजर पर अच्छी रैंक लेने की जरूरत है। सिर्फ गूगल माई बिजनेस वाले बिजनेस जो लिस्टिंग है, जो इंप्रेशन है, वो तो वैसे भी यहाँ पर काम नहीं आएंगे, बट जितनी भी एग्रीगेटर वेबसाइट्स हैं उन पर मौजूद बिजनेसेस यहाँ पर जल्दी रैंक कर सकते हैं। Now because SearchGPT अभी अपने प्रोटोटाइप फेज में है, इसीलिए इसमें कोई भी ऐड नहीं दिखाया जा रहा है, बट अगर ये इसी सेम इसी यूजर इंटरफेस के साथ में लॉन्च किया जाता है तो ये जो बीच वाला कॉलम है जहां पर साइटेशन के लिंक दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर टॉप में एक या दो या तीन जितने भी वो चाहें उतनी वेबसाइट्स के लिंक, टाइटल, हेडलाइन, डिस्क्रिप्शन वगैरह के साथ में एज एन एड दिखाई जा सकती हैं। सो, ये थी सिंपल चीजें, बट दो पॉइंट हैं जो टेक्निकल है थोड़े से, जो एसईओ के काम के हैं। नंबर एक, जो साइट क्वेरी होती है वो इस SearchGPT के अंदर काम करती है, यानी कि अभी प्रोटोटाइप में है, लेकिन अगर आप साइट क्वेरी लगाकर किसी भी एक पर्टिकुलर कीवर्ड को सर्च करते हैं तो आपको रिजल्ट उसी वेबसाइट से ही मिलते हैं, which is a good thing. I mean इसका मतलब है कि ये सिर्फ अपने आप में प्रोटोटाइप की तरह नहीं प्रेजेंट किया गया है, एक्चुअली में प्रोडक्ट है जिसे डेवलप किया जा रहा है, और मे बी जब ये लॉन्च किया जाएगा तो इसमें साइट ऑपरेटर भी काम करेगा, in URL, in text, you know, ये सारे के सारे ऑपरेटर्स भी काम करेंगे। So this is a good thing. और दूसरी क्वेरी है कि क्योंकि openai ने ऑलरेडी इसका एक जो क्रॉलर है उसको रिलीज कर रखा है, O A I dash search bot. So आप अपनी robots dot T X T में इस बॉट के लिए रूल्स बना सकते हैं, जिस तरह से आपने गूगल बॉट के लिए या माइक्रोसॉफ्ट बिंग बॉट वगैरह के लिए रूल बना रखे हैं, वैसे ही अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट openai के इस सर्च रिजल्ट में दिखाई जाए, उनके आंसर्स को बनाने में सपोर्ट करे, ताकि आपको ट्रैफिक भी मिले openai से, तो आप इस बॉट के लिए सारी वेबसाइट को, पूरी वेबसाइट को खुला रख सकते हैं। जो रूल आपने Google के लिए बना रखे हैं वही रूल आप दे सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि openai के इस SearchGPT नाम के प्रोडक्ट में आपकी वेबसाइट का कंटेंट ना यूज किया जाए या उसके लिंक को आंसर्स में ना दिखाया जाए, उसके आंसर्स को बनाने में आपकी वेबसाइट का कंटेंट ना यूज किया जाए, तो आप robots dot T X T में कुछ इस तरह का रूल डाल सकते हैं जिसमें आप जो यूजर एजेंट है उसको ओ ए आई सर्च बॉट बताएंगे एंड then इसके बाद डिसअलाउ ऑल कर सकते हैं। तो इस तरह का ये जो एक छोटा सा दो लाइन का कोड है, इसे अपनी robots dot T X T file में लगाकर आप openai के इस नए SearchGPT प्रोडक्ट को, सर्च इंजन को अपनी वेबसाइट पर आने और वेबसाइट का कंटेंट यूज करने से ब्लॉक भी कर सकते हैं। अब ये करना है नहीं करना है, ये डिसीजन आपका है, आपको लेना है। सो ये था openai का SearchGPT नाम के सर्च इंजन का एक ओवरव्यू। अभी SearchGPT के आंसर की क्वालिटी Google के एआई ओवरव्यू से अच्छी है, बट इसमें कोई हैरानी की बात भी नहीं है because chatgpt के अपने आंसर की क्वालिटी Google के जेमिनाई के आंसर की क्वालिटी से हमेशा बेटर रहती है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ में, तब तक keep learning, keep practicing. Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amitttiwari.net and I will see you next time. Take care.